इतना जरूर कहूंगा कि मुफ्त व्यवस्था किसी भी लोकतांत्रिक देश के लिए अच्छी नहीं, पहचान है हमारे शहर की।
पहचान है उसको बनाए रखे। हमारे फिरोजाबाद में कोई एंट्री गेट नहीं है, तो अगर हम उस एंट्री गेट को चूड़ी नुमा बना दें
जी जी जी, आप देखेंगे कि उसमें हर बार लगभग 45 से 55% काम मुस्लिम आबादी में हुए हैं।
कि अब जो महापौर बने उसके अंदर क्या गुण होने चाहिए, क्या क्वालिटीज होनी चाहिए।
तो पहली क्वालिटी अगर कोई होनी चाहिए तो रात को 1:30 बजे भी महापौर जनता के लिए जगता होना चाहिए। बिल्कुल कुछ कार्य ऐसे शहर में रह गए हैं जो इन 5 वर्षों में हम लोग पूरे नहीं कर पाए। कई सारे विकास कार्य जो शहर की जनता के लिए आवश्यक थे वो केवल राजनीति की भेंट चढ़ गए। जब नगर निगम अपने आप को स्मार्ट बनाएगा तभी तो पूरे शहर को स्मार्ट बनाएगा।
स्मार्ट बन।
और वही टेंडर जो अधिकारी अपनी जुगाड़ से 50 लाख रुपए में सफाई करा रहे थे वो 11 लाख रुपए में उसी नाले की सफाई हुई। कि अभी भी शहर के बहुत सारे लोग टैक्स देने से बचते हैं और सुबह ये चाहते हैं कि मेरे घर का कूड़ा नगर निगम का कर्मचारी ले, मेरी नाली भी साफ हो, मेरे घर की आगे सफाई भी रहे।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से KIA में। दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे हमारा नेता कैसा हो। फिरोजाबाद में और Uttar Pradesh में नगर निकाय के चुनाव हैं और फिरोजाबाद नगर निगम एक बहुत बड़ी आबादी का क्षेत्र है। फिरोजाबाद नगर निगम में निगम का महापौर कैसा होना चाहिए, इस विषय पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ उपस्थित हैं श्रीमान उदय प्रताप सिंह जी। उदय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद गौरव जी।
उदय प्रताप जी फिरोजाबाद भारतीय जनता पार्टी से जिला उपाध्यक्ष हैं और इस समय नामित पार्षद भी हैं। तो उदय जी, आपके नज़रिए से फिरोजाबाद में महापौर कैसा होना चाहिए?
पहले तो आपके KIA channel का और गौरव जी आपका धन्यवाद ज्ञापित करता हूं कि ऐसे उचित समय पर जब एक फिरोजाबाद नगर निगम चुनाव के मुहाने पर खड़ा है और आप युवाओं को एक प्लेटफॉर्म प्रदान कर रहे हैं अपनी आवाज़ रखने का, अपनी भावनाएं प्रेषित करने का, इसके लिए आपके चैनल को और आपके साथियों को सभी को धन्यवाद। हमारा नेता कैसा हो, ये एक ऐसा शब्द है जो मैं काफ़ी लंबे समय से सोचता हूँ, लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी की राजनीति के परिप्रेक्ष्य में बात करूँ तो केंद्र से शुरू करूँगा तो हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री भाई नरेंद्र भाई मोदी जी, प्रदेश में आऊँगा तो Uttar Pradesh के मुखिया माननीय योगी आदित्यनाथ जी, उससे नीचे जिले में आऊँगा तो इस जिले के यशस्वी सांसद डॉक्टर चंद्रसेन जादौन जी, और अगर नगर में आऊँगा तो नगर विधायक मनीष असीजा जी।
जी। जी, जी।
अगर आप मुझे सोते में भी पूछेंगे हमारा नेता कैसा हो, तो विधानसभा से लेकर केंद्र तक ये चार नाम जो मैंने आपसे बोले, ये हमारे आइडियल नेता की पहचान।
हम्म। हम्म।
अब चूंकि चुनाव के परिप्रेक्ष्य में हम बात कर रहे हैं, वो भी नगर निगम, गौरव जी, भारतीय जनता पार्टी के आशीर्वाद से, परमपिता के स्नेह से मुझे भी इस संस्था में लगभग 2.5 वर्ष से काम करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ।
जी।
और नगर निगम में मैंने जो सबसे पहली और अंतिम बात सीखी कि नगर निगम में काम करने वाले लोगों का कितना भी कठिन परिश्रम, कितनी भी मेहनत हो, ये एक thanks less job है।
हम्म। हम्म। जी।
मैं पार्षद हूँ, मैं कितना भी अच्छा काम करूँगा, लेकिन जनता उसका प्रतिफल मुझे कुछ देकर नहीं देगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब मैं जनता से पीछे जाऊंगा तो कहीं ना कहीं मेरी जो कमियां रह गई होंगी, जो त्रुटियां रह गई होंगी, जो गलतियां रह गई होंगी, लोग उनको इंगित करेंगे। 5 साल, 4 साल, 3 साल जो मैंने अच्छे काम किए उनको याद नहीं करेंगे।
नहीं करें।
तो आपका प्रश्न है कि हमारा नेता कैसा हो, तो हमारा नेता ऐसा होना चाहिए जो त्रुटियां मुझसे या मेरे नेतृत्व से या मेरी सरकार से या मेरी पार्टी से रह गई हैं, उन कमियों को भी पकड़ सके और उनको पूरा कर सके।
हम्म।
हमारा नेता ऐसा होना चाहिए।
ठीक है। आपने कहा कि जो कमियां होती हैं, जो गलतियां होती हैं, लोग उसकी तरफ पहले इशारा करते हैं, इंडिकेशन देते हैं, और जो अच्छी बातें हैं, जो काम हैं, उनको ध्यान नहीं देते हैं।
इंडिकेशन देते हैं,
वो सही बात है, बिल्कुल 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 सही बात है।
दबा दिया जाता है, भूल जाते हैं लोग।
और 100% कोई भी सेटिस्फाइड नहीं हो सकता और ना ही कोई कर सकता है, चाहे कितना भी बढ़िया व्यक्ति हो।
नहीं हो सकता, ना ही कोई कर सकता। जी जी
बिल्कुल सही बात है। तो चलिए, फिरोजाबाद में आप, चूंकि आप सत्ता पक्ष से भी हैं और सत्ता पक्ष से ही महापौर पिछली बार रहे हैं, तो आपको, हालांकि आपको नहीं लगेगा क्योंकि आप सत्ता पक्ष से हैं, <laughs> फिर भी मैं आपसे पूछना चाहूँगा व्यक्तिगत तौर पे कि आपको क्या लगता है कि कुछ ऐसी त्रुटियां रह गई होंगी जो इस बार सुधारनी चाहिए?
जी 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 बिल्कुल। पहली बात, नगर निगम सड़क नाली खरंजा से संबंधित कार्यालय है। अनवरत समय से सड़क नाली खरंजा बनते चले आ रहे हैं और अनवरत समय तक यह विकास कार्य होते रहेंगे।
हम्म। जी।
आप सपोज कीजिए आपके इस स्टूडियो के बाहर वाली गली को या रोड को 2 साल पहले बनाया गया था, 2 साल में वो क्षतिग्रस्त हुई और आने वाले 2 साल बाद उसका पुनः निर्माण होगा।
हम्म। हम्म।
ये विकास कार्य एक निरंतर चलने वाली सतत प्रक्रिया है।
वाली प्रक्रिया है।
आपने कहा कुछ कार्य, बिल्कुल कुछ कार्य ऐसे शहर में रह गए हैं जो इन 5 वर्षों में हम लोग पूरे नहीं कर पाए।
हम्म।
आप कहेंगे कौन से?
हम्म।
जैसे आप 2017 में जब जाएंगे, जब यहाँ प्रथम बार नगर निगम का गठन होने के बाद चुनाव हुआ, 2017 में हमारे यहाँ 13 ग्राम सभाओं को नगर पालिका में सम्मिलित करके नगर निगम बनाया गया और वो 13 ग्राम सभाएं 80% कच्ची थी, क्योंकि वो ग्राम सभा क्षेत्र था, वहाँ विकास अछूता था। नगर निगम बनने के बाद Uttar Pradesh की यशस्वी योगी सरकार ने यहाँ स्मार्ट सिटी का दर्जा फिरोजाबाद नगर निगम को दिया।
ठीक।
लेकिन यदि मैं आपके चैनल के सामने, जनता के सामने ये बोलूं कि फिरोजाबाद स्मार्ट सिटी बन गया है, तो ये मिथ्या होगा, अतिरेक होगी, गलत होगा और गलत विषय को जनता के सामने नहीं बोलना चाहिए। तो मैं इस बात को स्वीकार करता हूं कि कहीं ना कहीं अभी हमारे नगर निगम को स्मार्ट सिटी नगर निगम बनने में काफ़ी समय लगेगा। कई एक बिंदु हैं, क्योंकि मैं एक पार्षद रहा हूं उस नगर, उस विभाग में, उस संस्था में मैं भी सम्मिलित हूं, इंक्लूड हूं। कई सारी कमियां हैं। हमारा शहर एक वैकल्पिक पेयजल व्यवस्था पर आसक्त है, जिसका नाम जेड़ा झाल। पुराने समय में समाजवादी पार्टी सरकार के समय जेड़ा झाल परियोजना मंजूर हुई, लेकिन चूंकि समाजवादी पार्टी सरकार का तो ध्येय था खाओ लूटो पियो मौज करो, वो चलता रहा। और 2014 में योजना पास होने के बाद 2017 तक यहाँ अगर आपको बताऊंगा मात्र 15% जेड़ा झाल परियोजना की पाइपलाइन पहुंच पाई। 2017 में मनीष असीजा जी दोबारा विधायक हुए, Uttar Pradesh की योगी सरकार बनी। असीजा जी ने जेड़ा झाल परियोजना का सारा भार अपने कंधों पर डाला और लगातार दिन प्रतिदिन की निगरानी और एक कठिन परिश्रम से आज लगभग 95% जिला झाड़ परियोजना कंप्लीट हो चुकी है। लेकिन गौरव भाई, मैं एक बात इसमें भी बताना चाहूँगा कि जेड़ा झाल परियोजना जो समाजवादी पार्टी सरकार के समय बनी, तो यहाँ का ठेका और ठेकेदार जो थे वो सैफई परिवार के आसपास के लोग हुआ करते थे। उन लोगों ने क्या किया कि यहाँ जो पाइप लाइनें डाली गई वो इतने लोअर, मध्यम और निम्न दर्जे की थी कि आज अगर आप करौली मंदिर पर जाएंगे, वार्ड नंबर 16 और 49 की मध्यवर्ती सीमा है, उस एक लाइन लगभग 150 मीटर की एक लाइन का टुकड़ा मेरे जहां तक मैं जानकारी है 500 से ज़्यादा बार पंक्चर हो चुका है।
अच्छा,
इस बार हम लोगों ने प्रयास करके उस पूरी पाइपलाइन के टुकड़े को ही चेंज कराया, लेकिन समस्या यह है कि वो टुकड़ा एक जगह नहीं, पूरे फिरोजाबाद में डला हुआ है।
जगह जगह पर है।
हमारी सरकार में, हमारे महापौर के द्वारा, सदर विधायक महोदय के द्वारा, यहाँ के लगातार जो नगरायुक्त महोदय आए, मैं एक बात का विशेष उल्लेख करूंगा, यहाँ बैक टू बैक 3 नगरायुक्त, वर्तमान नगरायुक्त घनश्याम मीणा जी IAS हैं, इनसे पूर्ववर्ती नगरायुक्त श्रीमती प्रेरणा शर्मा जी, वह भी IAS थी, उनसे पूर्ववर्ती नगरायुक्त श्री विजय कुमार जी, वो PCS थे। बेहद संजीदा और ईमानदार तीनों नगरायुक्त रहे। उनकी संजीदगी का ही परिणाम है कि आज फिरोजाबाद जनपद की नगर निगम सीमा कहीं तक ठीक ठाक काम कर रही है, वरना 70 वर्षों की भ्रष्टाचार युक्त जो सिस्टम होता है ना, उसको जंग लग चुकी थी। वो बिना करप्शन, बिना पैसे के कोई काम करता नहीं था। इन 3 नगर आयुक्तों ने यहाँ कर दिखाया है कि यदि आप में दृढ़ इच्छा शक्ति है, आप में काम करने की क्षमता है, आपकी सोच पॉजिटिव है, तो जनता का पैसा जनता के हित में लग सकता है। लेकिन मैं ये भी स्वीकार करता हूँ कि कुछ कमियाँ हमारी रह गई हैं, जिनको हम आने वाले कार्यकाल में पूर्ण करने का प्रयास करें।
चलिए, बड़ा अच्छे तरीके से आपने बताया। कई सारे सवाल जो मैं करना चाहता था उस बीच दरमियान, लेकिन वो आप साथ के साथ उनको भी क्लियर करते रहे।
जी जी जी
फिरोजाबाद नगर निगम 70 पार्षद होते हैं, एक बड़ा एरिया है, और इसके अलावा 7 नामित पार्षद हैं मेरे ख्याल से, 10 नामित पार्षद हैं।
जी जी 10। जी
तो इतने लोगों की ज़रूरत है आपको लगता है फिरोजाबाद को, और फिरोजाबाद का नगर निगम क्षेत्र या आपके हिसाब से और बड़ा होना चाहिए?
जी, इसमें मैं दो चीज़ें बताना चाहूँगा। आम जनता को ये पता ही नहीं है कि नगर निगम बॉडी काम करती कैसे है। और कई बार मेरे काबिल पत्रकार साथी भी इस बात को पर्दे से पीछे निकाल कर नहीं लाते कि बॉडी रन कैसे करती है। मैं आपको गौरव जी एक छोटा सा 1 मिनट का समय लूंगा और बताता हूं।
जी।
नगर निगम की बॉडी में 70 पार्षदों का चयन होता है वार्ड के हिसाब से।
हम्म
उन 70 वार्डों को चुनने के बाद एक बोर्ड बनता है नगर निगम में, जिसमें 11 पार्षद होते हैं।
हम्म
उन 11 पार्षदों के माध्यम से बोर्ड की मीटिंग आहूत होती है और उस बोर्ड की मीटिंग में ही विकास कार्यों के प्रस्ताव पास होते हैं या निरस्त होते हैं।
हम्म ठीक।
और जो प्रस्ताव पास हो जाते हैं उनको महापौर और नगर आयुक्त महोदय क्रियान्वित करके आगे वर्क ऑर्डर करके रिलीज विकास कार्य कराते हैं।
ठीक।
समस्या क्या आती है, जैसे पिछली बार नगर निगम का चुनाव हुआ, हम यहाँ लगभग 50,000 प्लस करके महापौर का चुनाव जीते, लेकिन हमारे पार्षद दल में केवल 19 यानी कि 19 पार्षद भारतीय जनता पार्टी से जीतकर आए।
हम्म
अब साहब होता क्या है कि हमारे 19 पार्षद थे, हमें बोर्ड में बहुमत के लिए, जैसे आपने देखा ना कि लोकसभा में तो बिल पास हो गया, लेकिन भाजपा का लोकसभा में बहुमत नहीं था, तो हमारे कई सारे ऐसे राष्ट्रवाद के विषय के बिल आज भी तक लटके हुए थे क्योंकि हमारा राज्यसभा में बहुमत नहीं था।
हम्म हम्म
ठीक उसी प्रकार उस बोर्ड में भी हमारा बहुमत नहीं था, तो कुछ समाजवादी पार्टी के पार्षदों ने, कुछ MIM के भी कई सारे पार्षद जीत के आए, कुछ बसपा के पार्षद थे। तो इन लोगों ने पूरे 5 साल नगर निगम के उस बोर्ड को भली भांति संचालित नहीं होने दिया। कई सारे विकास कार्य जो शहर की जनता के लिए आवश्यक थे वो केवल राजनीति की भेंट चढ़ गए।
जब पार्षदों में आपसी एकता ना देखकर अधिकारियों ने यहाँ अपनी जुगाड़ें बना ली, जिस कारण मुझे लगता है कई सारे विषय, मैं एक दो विषय आपको बताना भी चाहूँगा। माननीय महापौर महोदया के सम्मुख भी मैंने ये विषय रखा था, इससे पूर्व नगर आयुक्त महोदय विजय कुमार जी के भी सम्मुख मैंने एक विषय रखा था। आपने एक फिरोजाबाद में एक खबर पढ़ते होंगे, 2-4 महीने बाद एक खबर आती है कि अस्पताल वाली दवाई मार्केट का प्लास्टर गिर के नीचे गिरा और घटना दुर्घटना होने से बची। मैंने महापौर महोदया, नगरायुक्त महोदया को एक प्रपोजल दिया, यानी कि आप इस नगर निगम की सारी जो बेहद बेहद गिरासू हालत में है, गिरासू जर्जर नहीं गिरासू हालत में है, इस मार्केट को आप तोड़वाइए, इसके स्थान पर एक नवीन उच्चीकृत अच्छी गुणवत्ता वाली मार्केट का निर्माण कराइए।
जर्जर जी।
जैन मंदिर चौराहा हमारे शहर में एकमात्र फेसिंग चेहरा है एंटर और एग्जिट का, वहां से ही लोग घुसते हैं। यदि मैं किसी चीज को स्मार्ट बोलूंगा तो सबसे पहले उसका चेहरा देखूंगा, उसके कपड़े देखूंगा, उसका बॉडी स्ट्रक्चर तो मुझे तब दिखेगा जब वो अपने कपड़े उतारेगा। उससे पहले तो मैं उसके चेहरे को देख के उसका अपना जो भी मन में अपनी मनोवृत्ति है वो बनाता हूँ। हमारा आज भी सुहागनगर स्वास्थ्य राहे का जो चेहरा है, मुझे नहीं लगता कि स्मार्ट सिटी का चेहरा ऐसा होना चाहिए कि जिसके चौराहे की सीधे हाथ की बिल्डिंग गिरासू और जर्जर हो। जब नगर निगम अपने आप को स्मार्ट बनाएगा तभी तो पूरे शहर को स्मार्ट बनाएगा।
स्मार्ट बना पाएगा।
तो ऐसे कई एक विषय हैं जिन विषयों को लेकर हमारे मन में भी तृष्णा का भाव आज भी है।
फिरोजाबाद नगर निगम में आपने अभी बहुत अच्छी बात की कि जब चेहरा सही नहीं होगा तो फिर बाकी शहर कैसे स्मार्ट होगा।
जी जी
स्मार्ट सिटी सिर्फ नाम से स्मार्ट या उसको सर्टिफिकेट दे देने से स्मार्ट नहीं हो जाती, उसमें काम भी करना पड़ता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लोग ये कह रहे हैं कि जो महापौर वर्तमान में रही हैं, इन्होंने शहर में तो काम किया, लेकिन जो शहर से जुड़े हुए क्षेत्र थे, जो थोड़ा अंदर के क्षेत्र थे, उनमें विकास कार्य नहीं हुए, मुसलमान क्षेत्रों में विकास कार्य नहीं हुए।
जी जी।
आपको क्या लगता है ये सच है या सिर्फ अफवाह उड़ाई गई है?
ये कोरी मनगढ़ंत कहानियां हैं, ये उन लोगों के द्वारा बनाई हुई कहानियां हैं जो नगर निगम की बॉडी को जानते ही नहीं है और पिछले 5 साल में नगर nigam firozabad में जो काम हुआ है उनकी उनके पास ए से लेके जेड तक कोई जानकारी नहीं है। आपने दो प्रश्न किए कि नगर निगम की सीमा से सटे हुए क्षेत्रों में, मैंने सबसे पहले कि आपसे क्या कहा था कि 13 ग्राम सभाएं जो शामिल हुई वहां काम की गुंजाइश अभी भी काफी है। जैसे मैं आपको एक वार्ड के हिसाब से बताता हूं, आपके बहुत पास में एक वार्ड है, वार्ड नंबर 29, वहां से हमारी भारतीय जनता पार्टी की पार्षद है बिनाका देवी राठौर।
जहां तक मुझे जानकारी है लगभग लगभग 12, 12.5,
अच्छा, ये भी आरोप लगा कि सबसे ज़्यादा काम बिनाका देवी राठौर के वार्ड में हुए।
नहीं, मैं आपको उसी तरफ ले जा रहा हूं। लगभग लगभग जहां तक मुझे क्लियर कट नहीं, एक फिगर वाले आंकड़ा दे रहा हूं आपको, लगभग 12, 12.5 करोड़ रुपए से बिना वार्ड नंबर 29 में विकास कार्य हुए। लेकिन मैं आपको ये बताता हूं कि क्षेत्रफल और भौगोलिक दृष्टि से वार्ड नंबर 29 टापा खुर्द इतना विस्तृत है, इतना बड़ा है, इतना कच्चा है, वहां आज भी गलियों में विकास कार्यों की आवश्यकता है। मुझे नहीं लगता कि 12 करोड़ रुपए उस विकास का वार्ड के विकास के लिए पर्याप्त थे। आप जाइए वार्ड नंबर 25 ढोलपुरा, बहुत विस्तृत वार्ड है, वहाँ दोनों ग्रामीण गांव ढोलपुरा, मोती का नगला, इनके बीच की भौगोलिक दूरी भी लगभग 2.5 किलोमीटर पड़ती है, 2 किलोमीटर पड़ती है। तो आप कल्पना कीजिए कि जो वार्ड पहली बार नगर निगम क्षेत्र में शामिल हुआ उसका संपूर्ण विकास तो नहीं हो सकता। मैंने अभी आपसे शुरुआत में ही कहा था कि काम बहुत हुआ, लेकिन आवश्यकता काम की अभी उससे भी ज्यादा है। आपका दूसरा प्रश्न मुस्लिम वार्डों का, आप अभी नगर निगम जाइए और नगर निगम में एक 10 रुपए की RTI डाल के आप पिछले 5 सालों में हुए कार्यों का ब्यौरा ले लीजिए। आप देखेंगे कि हर कार्यवृत्त लगभग 25 से 30 करोड़ का एक कार्यवृत्त नगर निगम का होता है, जो विकास कार्यों के लिए, निर्माण कार्यों के लिए होता है। आप देखेंगे कि उसमें हर बार लगभग 45 से 55% काम मुस्लिम आबादी में हुए हैं। और सब भारतीय जनता पार्टी का तो प्रथम वाक्य है कि सबका साथ और सबका विकास और सभी का विश्वास, तभी तो हम लगातार सरकार में जीत कर आ रहे हैं।
सबका विकास।
अगर हम 14, 17, 19, 22 में जीत रहे हैं तो केवल एक कम्युनिटी या एक समुदाय, एक जाति से नहीं जीत रहे हैं, वो सभी लोगों के सामूहिक प्रयास और विश्वास से जीत रहे हैं। फिरोजाबाद नगर निगम की क्या, अब इसमें मैं आपसे एक प्रश्न करता हूं, जब हमने 50% काम मुस्लिम आबादी में लगातार किए, तो जो लोग मुस्लिमों के हितैषी बनते चले आ रहे थे और पिछले 20 वर्ष से लगातार Uttar Pradesh में शासन कर रहे थे, उन्होंने उन मुस्लिम क्षेत्रों का विकास क्यों नहीं किया? जब हमने आधा पैसा उन क्षेत्रों में लगाया, उसके बाद भी उन क्षेत्रों का समुचित विकास नहीं हो पा रहा है, तो उससे पहले क्या उन लोगों की तरफ कभी किसी ने पलटकर देखा भी था या नहीं?
उससे पहले जो लोग थे।
आपको एक सवाल उन प्रतिनिधियों से भी करना चाहिए जिन्होंने 20 वर्ष इस क्षेत्र में राज किया और उन लोगों का इस बात से वोट लिया कि हम आपके मुखिया हैं, हम आपके चौधरी साहब हैं, और उनका विकास नहीं किया, उनकी वोट लेकर केवल राजनीति की। तो ये एक प्रश्न उन लोगों से भी होना चाहिए।
चलिए, एक आरोप और लगता है मुझे अचानक याद आया कि लोग कह रहे हैं कि जिन क्षेत्रों में ज़रूरत नहीं थी विकास कार्यों की उनमें विकास सड़क के ऊपर सड़क बनती रही, और जहां सड़कें नहीं थी, जहां बननी चाहिए थी वहां सड़कें नहीं बनी।
देखिए गौरव जी, यदि आप मेरी सोशल मीडिया को उठाएंगे, फिरोजाबाद के पुराने इतिहास को उठाएंगे पिछले 3-4 वर्षों के, तो आप देखेंगे कई बार मैं स्वयं अपनी सरकार होते हुए भी सामने खड़ा हुआ नजर आया। क्यों? क्योंकि ये जो मैंने आपसे एक बात कही ना, 70 वर्षों की जमी हुई व्यवस्था जिसमें जंग लग चुकी है करप्शन की, वो नहीं मानती साहब। होता क्या है, नगर निगम में एक जेई साहब अधिकार ठेकेदार से सेटिंग करते हैं। ठेकेदार बताता है कि जेई साहब इस रोड को आप बनाएंगे तो इसमें कम मार्जिन में ज़्यादा बचत हो सकती है। जेई साहब अपने कमीशन को देखते हुए एई साहब को बताते हैं और उसका प्रपोजल बनवा के डलवा देते हैं। कभी कभी क्या होता है कि प्रतिनिधि को इतना समय या टाइम नहीं मिल पाता कि वो हर एक विकास कार्य को अपनी नजर से देख सके। तो ऐसे समय पे अधिकारी और ठेकेदारों की मिलीभगत से कभी कभी गलत काम होता है। मैं आपको एक उदाहरण के तौर पर समझाऊंगा। आप अभी अपने KIA news का कैमरे की आंख ले जाइए और नालबंदान चौराहा जिसको बोलते हैं पुराना शिकोहाबाद अड्डा, और वहां से रसूलपुर तक का रोड लगभग लगभग 1.25 साल पहले, 1.5 साल पहले हमारे नगर निगम से वो हॉट मिक्स प्लांट से बना था। और एक दो अधिकारियों और ठेकेदारों की मिली भगत से वो रोड अभी कुछ दिन पहले पुनः टेंडर में आ गया। जब मुझे जानकारी 1 करोड़ 19 लाख रुपए का टेंडर था वो। जब मुझे और मेरे साथी पार्षदों को जानकारी, उसमें आनंद अग्रवाल जी ने भी अपने विरोध दर्ज कराया, मैंने भी लगाया और कई एक अन्य पार्षदों ने भी हमारे साथ आवाज़ उठाई। तो हम लोगों ने उस कार्य को रुकवाया। क्यों? क्योंकि मुझे पता है, हम लोगों को पता था कि इस रोड को बनने की आवश्यकता नहीं है, इस पर हम 10-5 लाख रुपए की टेम्परिंग व्यवस्था कर देंगे, कोटेशन के माध्यम से उन गड्ढों को जो थोड़े बहुत गड्ढे हुए उन्हें ठीक कर देंगे, तो हमारी सरकार का 1 करोड़ 19 लाख रुपए बच रहा है। तो हम अपनी सरकार होते हुए, अपनी महापौर होते हुए उनके सामने खड़े हुए, हम लोगों ने आपत्ति की, कड़ा विरोध दर्ज कराया और उसका परिणाम यह कि उसका टेंडर निरस्त हुआ। आपने देखा हो कुछ समय पहले यहाँ के एक अधिकारी ने, जो जलकल में कार्यरत हैं, एक आसफाबाद चौराहे पर एक 50 लाख रुपए से सुपर सकर मशीन के द्वारा एक नाले की सफाई का टेंडर निकाल दिया रातों रात। चूंकि 2022 का चुनाव ऑनगोइंग था, हम लोग चुनाव में लगे हुए थे, हम जैसे ही हम लोगों को जानकारी हुई, मैंने उस विषय पर कड़ा रुख अख्तियार किया। नगर विधायक श्री मनीष ससीजा जी का भी मुझे सहयोग लेना पड़ा, क्योंकि कभी कभी क्या होता है साहब कि अधिकारियों से लड़ने के लिए पार्षद एक छोटा प्रतिनिधि साबित होता है। तो मैंने नगर विधायक जी का सहयोग भी लिया और उन्होंने भी स्वयं वहां जाके सर्वे भी कराया, हमने कमिश्नर साहब आगरा से भी सर्वे कराया और उसका परिणाम ये हुआ कि वो 50 लाख रुपए का टेंडर निरस्त हुआ और वही टेंडर जो अधिकारी अपनी जुगाड़ से 50 लाख रुपए में सफाई करा रहे थे, वो 11 लाख रुपए में उसी नाले की सफाई हुई। तो ऐसा नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कोई गलती होगी तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, प्रतिनिधि या पार्षद उस गलती को पी जाएंगे। नहीं साहब, ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ही अपने कार्यकर्ता को इतना दम्भ देती है, इतना विश्वास देती है कि यदि गलत हो रहा है तो आप उस गलत का विरोध कीजिए, उस गलत को रोकिए। वरना साहब पिछली सरकारों में तो अधिकारी, ठेकेदार नेताजी के घर बैठ के भी काम किया करते थे, देखा है आपने भी और मैंने भी। <laughs>
नगर निगम में आय के स्रोत होते हैं, टैक्स के अलावा भी और कई स्रोत हैं।
जी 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 जी।
आपको क्या लगता है कि पिछले 5 सालों में वो स्तर घटा या बढ़ा?
नहीं, नगर निगम में टैक्सेस व्यवस्था की मैं आपको बताऊं, हमारे यहाँ एक 15वां वित्त आयोग चल रहा है अभी। 15वें वित्त के माध्यम से निर्माण कार्य होते हैं और एक राज्य वित्त होता है।
जी जी।
जो भी टैक्स व्यवस्था होती है वो सारा कलेक्शन हमारा राज्य वित्त में आता है, जिससे कि हमारे दैनिक खर्चे नगर निगम के चलते हैं। बहुत सारे नगर निगम एक बहुत बड़ी संस्था है और स्ववित्त पोषित संस्था है। यदि सरकार आकस्मिक कोई सहायता नहीं देती तो रेगुलर इनकी जो
जो खुद के जो आय होती है, जो टैक्सेस की आय होती है, उससे काम करते हैं।
हाँ उसी से ये लोग करते हैं। कहीं ना कहीं फिरोजाबाद नगर निगम का टैक्स पहले की अपेक्षा कई एक गुना बढ़ा है, क्योंकि पहले क्या होता था कि टैक्स लिया और जेब में गया, और लगभग अगर आप 2014 के बाद की टैक्स व्यवस्था देखेंगे फिरोजाबाद नगर निगम की, तो आपको 1 से 100 का अंतर नजर आएगा। और उसी का परिणाम है कि आप जब शहर में जाते हैं तो आपको सफाई व्यवस्था दुरुस्त मिलती है, कहीं ना कहीं जो प्रकाश व्यवस्था है वो दुरुस्त मिलती है, सफाई नायकों की व्यवस्था है वो दुरुस्त मिलती है, क्योंकि राज्य वित्त आयोग के माध्यम से टैक्स से आने वाले पैसे से हम कई एक सारे कार्यों का निष्पादन करते हैं। लेकिन इसमें एक चीज और जोड़ना चाहूंगा कि अभी भी शहर के बहुत सारे लोग टैक्स देने से बचते हैं और सुबह ये चाहते हैं कि मेरे घर का कूड़ा नगर निगम का कर्मचारी ले, मेरी नाली भी साफ हो, मेरे घर की आगे सफाई भी रहे, लेकिन टैक्स देने से लोग अभी भी बच रहे हैं। स्वतंत्र भारत में सभी को अपनी बात और बसाए रखने का अधिकार है, तो मैं उनके ऊपर तो कुछ नहीं बोलूंगा, लेकिन हाँ इतना जरूर कहूंगा कि मुफ्त व्यवस्था किसी भी लोकतांत्रिक देश के लिए अच्छी नहीं
उदय जी, आपको क्या लगता है कि अब जो महापौर बने, पिछले की हम बात नहीं करेंगे, उसके अंदर क्या गुण होने चाहिए, क्या क्वालिटीज होनी चाहिए?
जी। देखिए, महापौर पब्लिक से जुड़ा 24/7 का पद है। यदि किसी व्यक्ति के यहाँ रात को 1:30 बजे कोई घटना दुर्घटना हो जाती है तो उसके सबसे क्लोजेस्ट कोई व्यक्ति होता है तो वो पार्षद होता है। वो अपने पार्षद को इन्फॉर्म करता है। पार्षद नगर निगम में काम करता है तो वो महापौर को इन्फॉर्म करता है। तो पहली क्वालिटी अगर कोई होनी चाहिए तो रात को 1:30 बजे भी महापौर जनता के लिए जगता होना चाहिए। लेकिन मैं चाहता हूं कि आने वाला महापौर जो भी हो वो ऐसा होना चाहिए कि 24/7 जनता के लिए, जनता के प्रति खड़ा हो, न कि अपना और अपनों के लिए। इसके अलावा दूसरी क्वालिटी जो होनी चाहिए, देखिए साहब, जब तक मैं किसी रोड को देखूंगा नहीं, उसकी क्वालिटी, गुणवत्ता या उसके बनने की कितने प्रतिशत क्षमता है, बननी भी है या नहीं, जब तक मैं अपनी आंख से नहीं देखूंगा मुझे समझ में नहीं आएगी। दूसरी, पहला मैंने बताया कि अपनों के लिए जगने वाला हो और दूसरा अपनों के लिए चलने वाला हो, यानी कि वो प्रत्येक जो निर्माण कार्य नगर निगम क्षेत्र में हो रहा हो उसके निर्माण होने से पहले एक बार उसकी रफ विजिट और होते हुए उसकी दूसरी विजिट और होने के बाद तीसरी विजिट, तो शहर की निर्माण कार्यों की गुणवत्ता, जनता की संतुष्टि और जनता का विश्वास महापौर में होगा। ये दो खूबियां ही पर्याप्त हैं किसी भी महापौर को शहर का विकास कराने के लिए।
महिला या पुरुष होना चाहिए?
मुझे लगता है कि महापौर एक ऐसा पद है जो लगभग 7,000 कर्मचारियों से नगर निगम के अंदर और 7 लाख जनता के नगर निगम के बाहर बीच का पद है। मैं यदि ये कहूंगा पुरुष होना चाहिए तो इस देश की आधी आबादी के साथ गलत होगा। जो भी हो वो अपने कार्य में इतना कुशल हो कि हमें पुरुष और महिला देखने का विषय ही ना आए।
चलिए, युवा होना चाहिए,
हाँ, युवा होना चाहिए। आप युवा का मतलब ये नहीं कि 31 का होना चाहिए। अगर 60 साल के व्यक्ति में एनर्जी है, काम करने की क्षमता है, मनीष असिया जी 58 इयर्स 57 इयर्स के हैं, आप अभी फ़ोन लगाइए, रात को 1:30 बजे लगाइए, रात को 2 बजे लगाइए। सिरसा सेंगर की जब वो सफाई करते हैं तो यहाँ उस तत्कालीन डीएम श्री चंद्र विजय सिंह जी, आपने देखा होगा, आपकी कैमरे ने कवर किया होगा, वो काफ़ी एनर्जेटिक थे, युवा थे, लगभग 34-35 इयर्स के थे और विधायक जी उनसे 20 साल सीनियर थे, लेकिन उनके शर्ट से पसीना टपकता था। तो ऐसी मेहनत करने वाला होना चाहिए। युवा का मतलब मेहनती होना चाहिए ना, हाँ, दिल से युवा होना चाहिए, शरीर से युवा होना चाहिए, अपनी इच्छा शक्ति से युवा होना चाहिए।
दिल से युवा होना चाहिए।
Age does not matter.
चलिए, चलते चलते एक आखिरी प्रश्न आपसे ये रहेगा कि अगर आपको ही महापौर, ऐसा नहीं, ऐसा मैं समझता हूँ, लेकिन फर्ज करिए कि अगर आप महापौर हों या आप महापौर होते तो क्या ऐसी चीज़ें हैं जो जनता के लिए करते या करेंगे?
मैं इस रेस से बाहर हूँ। <laughs> हाँ, मैं महापौर हूँगा ये नहीं सोचूंगा, मैं ये सोचता हूँ कि जो अगला महापौर हो और मुझे मौका मिले उसे अपने मन के विचार या अपने भाव बताने का, तो 2-3 चीजें हैं जो मैं शहर में देखना चाहूंगा।
जी।
शहर में अभी डोर टू डोर व्यवस्था चल रही है कूड़ा कलेक्शन की। सबसे पहले मैं इसे 70 वार्डों में नियमित करूंगा, क्योंकि कोई भी व्यक्ति ये नहीं चाहेगा कि मेरे घर का कचरा मैं स्वयं गली में फेंकूं। यदि वो कचरा कोई लेने वाला सफाई नायक अपने हाथ से होगा, और मैं इस बात को भी जानता हूं नगर निगम में रहने के बाद, यदि मैं अपने दरवाजे को साफ रखूंगा तो पूरा शहर साफ हो जाएगा। पहली व्यवस्था डोर टू डोर जो व्यवस्था अभी चल रही है यहाँ कूड़ा कलेक्शन की, ये 100% प्रत्येक व्यक्ति के घर तक पहुंचे।
100% ये कॉमर्शियल यानी कि जो हमारे बाजार हैं, जो छोटे छोटे क्षेत्र है, वहां तक भी इनका कूड़ा कलेक्शन का शाम को इवनिंग में, क्योंकि देखिए साहब घर का कूड़ा निकलता है सुबह और कॉमर्शियल स्थान का कूड़ा निकलता है शाम को, जब वो अपनी दुकान सेट करता है, उसको बंद करता है, उसके बाद उसका कूड़ा निकलता है।
शाम को
तो हाउस का कूड़ा सुबह उठे, कॉमर्शियल कूड़ा शाम को उठे, पहली चीज ये होनी चाहिए। दूसरा, अभी भी यहाँ जेड़ा झाल परियोजना को दुरुस्त करने की आवश्यकता है। कई एक क्षेत्रों में क्या होता है कि पाइपलाइन लीकेज हो जाती है, गंदे पानी की समस्या आपने कई बार कवर की होगी। देखिए, हम एक वैकल्पिक व्यवस्था पर तो ये सतत चलेगी, लाइन पंचर होगी ही होगी, उस पर कोई प्रेशर से ट्रक निकल जाएगा तो वो लाइन दबेगी और वहाँ पंचर होगी, लेकिन उन पंचरों को अधिक से अधिक संख्या में न होने देना, जो ऐसी लाइन है जो पंचर हो गई उनको दुरुस्त करना, क्योंकि जब हम पानी किसी को स्वच्छ नहीं दे पाएंगे तो मुझे लगता है कि हम स्मार्ट सिटी की ओर आधा कदम भी नहीं बढ़ा पाएंगे। तीसरी बात, नगर निगम की जो प्राचीन बिल्डिंग है, जो जर्जर बिल्डिंग है, दवा मार्केट के नाम से, दवाई नगर निगम मार्केट के नाम से मशहूर है, इसका सौंदर्यीकरण, नवीनीकरण और इसके साथ साथ जलेसर रोड पे खत्ता घर है, आपने देखा बहुत बड़ी जगह है जो काफ़ी समय से विवादित थी, अब वो हाईकोर्ट के माध्यम से नगर निगम की पक्ष में आ गई है। नगर निगम का वहाँ पूर्णतः 100% कब्जा है। अभी वहाँ डोर टू डोर कलेक्शन के केवल वाहन खड़े हो रहे हैं। मेरा एक ड्रीम प्रोजेक्ट था कि उस पर एक भव्य कॉमर्शियल मार्केट बने जो शहर की जनता के लिए समर्पित हो, ऐसा। और इसके साथ एक बहुत बड़ी समस्या जो आपने देखा होगा, शहर इस समय जाम की समस्या से जूझ रहा है। जाम की समस्या के यदि आप जड़ में जाएंगे तो केवल यहाँ के चौराहों का संकीर्ण होना है। मैं आपको उदाहरण के तौर पर बताऊंगा, क्लब चौराहा पुल के नीचे सीधा सीधा एक बहुत नैरो चौराहा है। मैंने महापौर जी को, नगरायुक्त महोदय को एक बताया था, जैसे आगरा खंदारी है, आगरा भगवान टॉकीज है, वहाँ भी चौराहे छोटे थे, लेकिन वहाँ के नगर निगम ने, वहाँ के अधिकारियों ने क्या किया कि जो उनके सबसे पास वाले ब्लॉक होते थे पुल के, उन्होंने उस रास्ते को घुमा दिया, इधर से आने वाला ऐसे घूम के जाएगा, डाइवर्ट किया, उसका रूट बढ़ाया, बीच में गोल चक्कर बनाया।
डाइवर्ट कर दिया,
ये सब उन्होंने भी सीमित संसाधनों में सीमित स्थानों पर किया। तो ऐसी व्यवस्था हम भी कर सकते हैं। आप कल्पना कीजिए, आपका बेटा 1:30 बजे स्कूल से निकला और घर पहुंचते पहुंचते उसे 4 बज जाए, जो LKG में है या फर्स्ट में या सेकंड का बच्चा है, आप सोचिए उसने 11 बजे लंच किया था, 4 बजे तक बच्चा वो गाड़ी में तप रहा है। तो कोई भी पेरेंट्स, कोई भी माता पिता, कोई भी नागरिक ये नहीं चाहेगा कि मेरा बच्चा बिना किसी बात के 2 घंटे जाम में फंसे। जाम की व्यवस्था, और एक यदि सबसे बेहतरीन व्यवस्था शहर के लिए कोई हो सकती है तो यहाँ का जो ITMS system लगाया गया, Uttar Pradesh सरकार ने स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत फिरोजाबाद को 2 सुविधाएं दी, एक तो ITMS और दूसरा जो स्मार्ट रोड बनना है अभी आपका सुभाष राय से लेके station road Tikonia तक।
जो Station road
दो योजनाएं हमारे फिरोजाबाद स्मार्ट सिटी में भी कई सारी चीज़ें हैं। स्मार्ट सिटी के अंदर कई सारे कार्य होते हैं स्मार्ट सिटी में। तो Uttar Pradesh सरकार ने हमें दो कार्य दिए हैं अभी, एक तो यहाँ के ट्रैफिक मैनेजमेंट को सेट करना और एक स्मार्ट रोड बना के एक उदाहरण पेश करना कि भाई स्मार्ट सिटी में जैसे कनाट प्लेस पे आप जाते हैं दिल्ली में, आगरा आप सदर में जाते हैं, तो आपको लगता है कि हम अपने परिवार को एक अच्छे स्थान पर लाए हैं, एक अच्छी जगह हम खड़े होकर दाल पकौड़ी चकौटे खा सकते हैं। तो ऐसा एक रोड ये बनना है। इस रोड को बनाने के साथ साथ जो ITMS है इसे 100% लागू करना। 100% का मतलब यह है कि अभी क्या हो रहा है कि एक व्यक्ति तो जेब्रा क्रॉसिंग से पहले बाइक रोकता है और 5 लोग जेब्रा क्रॉसिंग पे और 7 लोग जेब्रा क्रॉसिंग के आगे।
आगे।
तो ये चीज़ें ना हो, इसको नगर निगम मजबूती से लागू करे ताकि यहाँ घटना दुर्घटनाएं भी बचें। और कभी कभी ऐसी घटनाएं भी हो जाती हैं कि छिनैती की, लूट की घटना है, तो उनको भी हम इससे जस्टिफाई और पकड़ सकते हैं।
आपने ITMS की बात करी, उससे संबंधित एक सवाल ये है कि अक्सर ये देखा गया कि ITMS में जो ट्रैफिक लाइट्स लगाई गई हैं तो वो अनावश्यक रूप से कई जगह ऐसी, कई चौराहे ऐसे जहां पर उनकी आवश्यकता ही नहीं थी और वहां वो इंस्टॉल कर दिए गए।
जी नहीं थी
अब उनके इंस्टॉल करने के बाद से वहां पर जाम बढ़ गया।
जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यही मैंने आपसे कहा, क्या कहा कि ITMS को दुरुस्त करना। व्यवस्था तो लागू हुई है, अभी वो 100% क्रियान्वित भी नहीं है, अभी डेमो रोल पे चल रहा है मामला।
हम्म हम्म
कुछ इनकी NOCs होती हैं वो प्रदेश सरकार से और नगर निगम से सभी कई कई सारे विभागों से मिलेंगी, अभी वो प्रक्रिया ऑनगोइंग है। मुझे लगता है कि अगले 1 से 1.5 महीने में वो सुचारू रूप से चालू होंगी। लेकिन आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, जैसे अभी आप चाहते हैं तो साइड पटरी पर उन्होंने बत्ती लगा दी, अब वहां इतना स्पेस ही नहीं है क्योंकि वहां आने वाला भी रोड वही है और जाने वाला भी रोड वही है।
हम्म जाना वाला, हाँ।
अब उसको अगर बत्ती से आप कंट्रोल करेंगे तो ना तो आने वाला रुकेगा ना जाने वाला रुकेगा।
हम्म हम्म।
ये यहाँ के, मैंने आपसे क्या कहा, कुछ अधिकारियों की 70 वर्षों की जो जमी हुई व्यवस्था है, यहाँ के जनप्रतिनिधियों को, लोग पार्षदों को इतना वेटेज ITMS में नहीं दी। यदि उनसे भी थोड़ा सलाह मशवरा होता, उनको भी थोड़ा सा वेटेज दिया था, तो मुझे लगता है ये व्यवस्था और अच्छे से सुचारू हो जाएगी। लेकिन प्रदेश सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है और मजबूती से लागू हो रही है। मेरा तो यहाँ के अधिकारियों से निवेदन है और आने वाले जनप्रतिनिधि से आशा है कि इस ITMS को यदि मजबूती से लागू करेंगे तो हमारे जाम की समस्या हमारे बच्चों के लिए बहुत कम होगी।
चलो, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और आज एक मैं समझता हूँ कि ये एक स्वस्थ चर्चा यहाँ पर हुई है और इस चर्चा में शामिल होने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद उदय जी।
बहुत बहुत धन्यवाद गौरव जी।
और आपको अगर लगता है कि ये चर्चा वाकई अच्छी हुई और इस चर्चा में आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिली होगी, उदय जी ने बताया कि नगर निगम की बॉडी कैसे काम करती है। आज से पहले शायद इस विषय पर बात नहीं हुई हो। उदय जी ने हमें बताया कि किन किन बिंदुओं पर आप एक अच्छे महापौर का, अच्छे जनप्रतिनिधि का चयन कर सकते हैं। उदय जी ने हमें बताया कि किन किन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर फिरोजाबाद को काम करना चाहिए, फिरोजाबाद नगर निगम को काम करना चाहिए। शहर केवल नाम स्मार्ट होने से स्मार्ट नहीं होता, उसके साथ बहुत सारे काम उसमें करने पड़ते हैं। एक बहुत अच्छी बात इन्होंने कही कि शहर का अगर चेहरा स्मार्ट होगा तभी शहर स्मार्ट बना पाएंगे। जो नगर निगम मार्केट की आपने बात करी, जिसको हम तोड़कर आपने बताया कि दोबारा से हम अच्छे तरीके से बना सकते हैं, वो एक बहुत अच्छी बात थी।
मैं आपको टोकना चाहूंगा गौरव जी। आई नगर आयुक्त तो श्री विजय कुमार जी के समय एक प्रपोजल बना था जो नगर सुभाष तिराहे चौराहे पर सुभाष जी की प्रतिमा का सौंदर्यीकरण का आपने देखा होगा।
जी।
तो उस समय नगर आयुक्त विजय कुमार जी का ये हम लोग कई सारे पार्षदों ने दिया था कि यहाँ हम ग्लास सिटी में रहते हैं, कांच की शहर में रहते हैं, चूड़ियाँ फिरोजाबाद की पहचान है तो केवल चूड़ी से है, कांच के गिलास से है। हम हैदराबाद जाते हैं तो लोग पूछते हैं साहब चूड़ी बनती है या नहीं बनती अभी, हम बताते हैं बड़े खुशी से, उत्साह से, सम्मान से, हमारा शहर चूड़ियों का शहर है। हम लोगों का ये एक बहुत महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट था कि सुभाष तिराहे पर एक चूड़ी का या ग्लास का एक कोई ऐसा नगीना लगाया जाए। नगर निगम फिरोजाबाद स्मार्ट सिटी बनने के बाद एक चनौरा स्थान पड़ता है, शायद आपने कवर किया, वहाँ खत्ता घर के लिए हमने जमीन अधिकृत की थी।
जी।
आपको जानकर आश्चर्यचकित होगा कि फिरोजाबाद नगर निगम ऐसे कुछ एक नगर निगमों में जो अपना डेली उत्सर्जित होने वाले कूड़े का भी निष्पादन कर रहा है। हमारे यहाँ बहुत बड़ी बड़ी मशीनें लगाई गई हैं ताकि जो डेली कूड़ा हम उठाते हैं, लगभग हम 200 टन कूड़ा प्रतिदिन उठाते हैं। तो 200 टन कूड़ा अगर हम बनाएंगे तो आपने कभी देखा हो नुनहाई पे एक पहाड़ बन गया था कूड़े का।
जी।
बाद में उसको उन्होंने ठीक ठाक करके उसको एक पार्क में डेवलप किया। तो फिरोजाबाद नगर निगम ये भी एक बहुत अच्छा कार्य कर रहा है कि हम चनौरा खत्ताघर पे डेली निकलने वाले कूड़े को निष्पादित भी करते हैं डेली के डेली।
डेली के डेली।
और इसके लिए हम एक बहुत बड़ी मद भी नगर निगम ने वहां पर लगा रखी है। एक बहुत बड़ा प्लांट है, बहुत बड़े एरिया में एक्वायर है और मुझे लगता है कि वो नगर निगम को स्मार्ट सिटी बनाने में एक बहुत बड़ा कारक साबित होगा।
आपने जो सजेशन दिया उसमें मेरा एक सजेशन ये था कि अगर हम हमारे फिरोजाबाद में कोई एंट्री गेट नहीं है, तो अगर हम उस एंट्री गेट को चूड़ी नुमा बना दें
जी जी जी, हाँ, अब वो कुछ भी हो सकता है। मैंने कहा ग्लास, जी जी,
तो वो एक मतलब एक आकर्षक भी रहेगा और आकर्षण का केंद्र होगा वो, प्लस हमारी जो हमारी पहचान है उसको बनाए रखेगा।
पहचान है हमारे शहर की साहब। ये फिरोजाबाद कलकत्ता से दिल्ली जाने वाले जीटी रोड पर है, ग्रैंड ट्रंक रोड पर, जिसे शेर शाह सूरी साहब ने बनाया था।
बनवाया था बहुत समय
और आप कल्पना कीजिए कलकत्ता से आज भी निकलने वाली गाड़ियां फिरोजाबाद को देखती हैं, तो यदि वो ग्लास की यहाँ पे कोई पहचान होगा, चिन्ह होगा, कोई मार्क होगा, तो उन्हें लगेगा कि अब हम फिरोजाबाद से गुजर रहे हैं। अभी तो वो साइन बोर्ड पढ़ के समझते हैं कि फिरोजाबाद आ गया। तो ऐसा मुझे लगता है कि इन 5 सालों में ना हो पाया, लेकिन आने वाले महापौर हमारा, आने वाले हमारे पार्षद इस बात को उठाएंगे और यहाँ के शहर को एक चेहरे की पहचान भी देने का काम इस बार नगर निगम आने वाले 5 सालों में करेगा, ऐसी मेरी आशा है।
इसकी कमी खलती है। चलिए, आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो और कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिली हो तो इसे दूसरों के साथ शेयर करके उन तक ये जानकारी ज़रूर पहुंचाइएगा। धन्यवाद।